नमस्कात दोस्ताइब बहुत बहुत सुखत है गेज़ोल की एक और ने एपीजोड में जहाँ पर मैं आपको साइन्स और टेक्नोजी रिलेटेस सारे लेटेस नियूज सबसे पहले आपके पास पहुंचाते हो तो चले शुरू करते हैं अज का वीडियो बेना कोई बाक था पहले आगे आप गेज़ोल चनल को जल्दी सबस्क्राइब कर देना दूसरे जो प्रोड़ाट लांच किया है वो है Realme का 10,000 MH 30W वाला पावर बैंक जो की लांच हुआ है 2,000 रुपए पे और जो तीसरा प्रोड़ाट वो कुछ भी नहीं है सबी को लगाता है Realme, Realme CI लांच करने वाल है लेकिन Realme ने बो प्रोड़ाट लांच ही नहीं किया और वैसे यह जो Realme C11 लांच हुआ है वैसे तो स्मार्टपोन लगबर ठीक्टा किये लेकिन प्राइस मेरे क्याल से थोड़ा सा ज्यादा है अगा 7,000 रुपए होता तो बहुत ही बढ़िया होता तो आगला नियोस भी Realme की तरफ से जैसे कब इस पिक्चर में देख सकते Realme का कोई स्मार्टपोन आने वाल है जो कि होगा 6,000 इमीज बाला स्मार्टपोन अब देखे 6,000 इमीज बाला स्मार्टपोन ये कौन सा हो सकता है अगर मैं अपना उपिनियोन बदो तो मुझे लग और किसी भी हालाद में 6,000 इमीज बाटारी कोई भी स्मार्टपोन बजेट रेंज में बिल्कुल भी नहीं देगा मतलब option एक ही रहता है mid range मतलब 15-21,000 के बीच में और 15-21,000 में Realme का दो स्मार्टपोन आता है पहला तो Realme X-series मतलब XT, X2, A sub-series और दूसरा होता है Realme 7 औ 7 Pro होगा तो आप मुझे निचे कॉमेशेकर में बताओ कि Realme का कौन साज मार्टपोन 6,000 इमीज बाला हो सकता है तो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो पर आता है कि Realme अपना 120W बाला Fast Charge लाने वाला है आप इस पिक्चर में देखी सकते Realme ने फिर से उसका tease कर दिया है कि 16 जुलाई को Realme लांच काने वाले आपना Next Generation Fast Charge Technology जो कि 4000 इमीज बैटरी को exactly 10 मिनिट के आसपास फूल चार्च कर देगा तो इसके बात का नियूज दे जियो की तरब से इस साल जियो के मालिक मुकेश अमपनी का लग बहुत ही बढ़ी है मुकेश अमपनी को अल्रेडी दूनि पर कंपनी जी ओ मतलब रिलांग्स तो टिक टोक तो इंडिया पे बैंड हो चुका है तो रिसेली एक नया मैलोवार मार्केट में फैल चुका है जिसका नामे टिक टोक प्रो नम का एप जो कि एक तरका का मैलोर है यह मैलोर जिनरली आपके पास आईगा होर्स अप के का अपडेटेड वर्शन टिक टोक प्रोब इंस्टल करो तो वह बिल्कुल भी इंस्टल मत कीजिए जैसे ही आप उसे इंस्टल करेंगे इंस्टल करने के बाद आपके पास से एप टोटल चार इंफ्रमेशन मांगेगा पहला कॉंटेक्ट दूसरा SMS तीसरा कैमेरा और चार माइक्रोफोन जो कि इस एप को बिल्कुल भी नहीं चाहिए जैसे ही आप उसे ओके करतेंगे बस हंडिट परसन आपका फोन हैक हो जाएगा और आपका सारा इंफ्रमेशन दूसरे सर्वर में चला जाएगा इसलिए आगर आपके पास कोई ऐसा मेसेज आता है स्पेशली हो स्मार्टपन जो कि होगा लिनोबो लेजियों सीरिस का गेमिक स्मार्टपन वह कहो तो आने बाला है 22 सेकंड जुलाइ को आप का जारे कि लिनोबो का इस साल दो वरी एन लांच होगा एक लिनोबो नार्माल बालग ग्मिक स्मार्टपन और लिन्योबो प्रो scenery का gaming smartphone बैसे इसके ऊपर एक detail video में एक दो दिन में जरूर बनाउँगा लेकिन मैं आपको एक चीज़ कह सकता हूँ आगा दुनिया का सबसे powerful कोई performance बाला smartphone हो सकता है तो वो एक smartphone होगा यह कि एक performance के मादले में मैं इसे 100 out of 100 देना चाहूंगा तो आज था Poco M2 Pro का सबसे पहला सेल और आपको थापती ये जिनरली मैं सब्सक्राइबर के रिए स्मार्पन बुक कर देता हूँ तो आज मैंने ए स्मार्पन कुछ लोग के लिए बुक किया वो सेल अल्रेड़े शुरू हो चोगा था दो मिनिट पहले से इसके उपर मेरे पास एक कॉंफर्म प्रूप भी है तो वो प्रूप लेके मैं आपके लिए बो वीडियो जरूर बनाऊंगा तो क्योंकि अभी लोगडाउन चल रहा है तो इसलिए जो वीडियो कॉंफरेंसिंग एप ऐसे टाइप का जरूरत और भी जादा बढ़ चुका है प्रूप नॉट पर जो बैटरी उसके बाड़ में थोड़ा सा कॉंफूशन था कि वांप्लस नॉट पर गिटरी कितने कं खाया कुछ लोग का कहना है 400 मेंच कुछ लोग का कहना है 5000 अपने लेकिन आब एकडं कॉन प्रूर्म इंपर्मेशन मिल चुका है और 6G के उपर काम चल रहा है, Samshun के तरफ से official कहना है, पूरे दुनिया पे 2008 साल में 6G technology commercially available होगा, आप देखे, ए तो सीधी बात है, अगर पूरे दुनिया पे 6G technology commercially available होगा, और वो भी सबसे पहले USA पे होगा, और USA के generally 2 साल बात वो इंडिया में आता है, मतलब 2030 साल से पहले इंडिया में 6G technology बिल्कुल भी नहीं आएगा, और जैसे के भी इस picture में देख सकते, एक दरसले upcoming galaxy Z Fold 2 और इस बर इसमें पीछे टोटल 3 केमेरा होगा, तीन केमेरा में से एक केमेरा होगा, 64 मेगापिक्सेल और 10 मेगापिक्सेल का फ्रॉंट केमेरा होगा, और अज का final news, तो इंसान आप मार्स में जो लोग या जो एलियन्स रहते, अब होने भी परेशन करेगा, क्योंकि अगले हबते USA, चाइना और United Arab Emirates, ये तीन देश अपने आन्में स्पेस्शिप मार्स पर भेजने बाला है, मार्स में जाके उदर के समुन्दर, लाभा, जमीन वाद जो कुछ भी सब पर बहुत सारे टेस्ट करेगा, मार्स के लोग अब इसके बज़े से बहुत ज़्यादा परेशन में आने वाले, तो आज के टेक दूश आई तक उमीद है आज के वीडियो के पसंद आए होगा, इस वीडियो के बार में आपका जो भी बीचार है नीचे कॉमेशन के लिगना बिल्कुल मत भूलिएगा, तो मिलता अगली वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive, thank you.